हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज के सुडिमम थ्री वायर सिलिंग फेंड टेस्टिंग, सीरिस टेस्ट बोड से किस तरह की जाती है, आज के सुडिमम सीखने वाले है, आज के सुडिमम फेंड टेस्टिंग काफी आसान तरीके से सीखने वाले है, जिसे वाच करने के बाद आप भी अपने घर पर आसनी से किसी भी फैन की टेस्टिंग सीरिस बोर्ट से कर सकेगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सीखने की कोशिश करते है सबसे पहले हमें क्या करना है जो हमारे पास सिलिंग फैन होता है उसमें हमारे पास दो winding होती है इस तरह से आप देख सकते है एक running winding होती है और एक starting winding होती है basically क्या होता है हमारे पास दो तार starting winding के होते है और दो तार running winding के होते है जो आपका ceiling fan में तीन तार निकल रहे है तो winder man क्या करता है एक starting और एक running तार को short कर देता है और आपके पास एक तार common हो जाता है एक start हो जाता है और एक run हो जाता है इस तरह आपके पास तीन तार होते है अप कई बार क्या होता है आपका fan defective होता है या चलता नहीं है तो उस condition में आपका ceiling fan में क्या problem है से किस तरह चेक किये जाएगा आपका ceiling fan defective तो नहीं है इसके लिए testing करने के लिए आपको क्या करना होगा चलिए सीख लेते हैं देखिए यदि आपका ceiling fan में कोई defect है तो उसमें तीन problem हो सकती है या तो आपका ceiling fan की जो winding है जो इस तरह से winding है वो कहीं से या तो break हो चुकी है यहां से कट पिट के जूड़ जाएगी तापके जो वाइंडिंग होगी शौट होगी तो इस कंडिशन में भी आपका फेन नहीं चलेगा और यहां से कोई वायर तुटा और इसके हमारे ट्रांस जो फेन का जो बोडी है उस बोडी से टच हो रहा है तो आपका जो फेन होगा वाडी होगा चले यहां सीख लेते किस तरह 3ों की टेस्टिंग की जाएगी देखें सबसे पहले हमें ओपन चेक करना हे हमारी वाइंडिंग अब आप जब इसमें चेक करेगे और आपका वाइंडिंग किसी तार में यह नहीं जल रहा है आप इस तरह से यह चेक करते है और यदे किसी पॉइंट पर चेक करने पर आपको कुई नी भी दो तार के भी चेक करने पर आपका बल्ब यदि बिलकुल भी नहीं जलता है तो आप समझ सकते हैं कि आपकी वाइंडिंग है वह देखिए या इसमें पर डीम जल रहा है पर ग्लो जलूर हो रहा है यदि किसी पॉइंट पर चेक करने के बार आपका बल्ब बिलकुल भी यदि नहीं जल रहा है तो आपकी जो वाइंडिंग है वह ओपन हो चुकी है तो इस तरह आप उपन चेक कर सकते हैं शौट किस तरह चेक कर सकते हैं चलिए हम समझ लेते हैं आप क्या करें कि देखिए एक तार आ यदि आपका बल्ब फुल ब्राइटनेस के साथ गलो होता है तो जो आपका सिलिंग फेन है उसके वाइंडिंग क्या है आपस में शौट हो चुकी है उसका रेजिस्टिंस कम हो चुका है इसलिए जो आपका वाइंडिंग है शौट होने के करण यहाप फुल गलो हो रहा है अब यदि हम ground चेक करें तो ground किस तरह चेक कर सकते है तो ground होगा तो क्या होगा हमारा ceiling fan की body से touch होगा तो हमें एक तार उसकी body में कहीं भी लगा लेना है आप कहीं भी लगा सकते है और ध्यान रखिए जब आप इस तरह से तार को लगाए तापको fan को touch नहीं करना है अब ध्यान रखिए चलिए एक तरह हमने fan की body में आप कहीं भी लगा सकते है और बारी बारी से आपको हर एक winding की जो तार है उसे touch करना है यदि आपका तार किसी भी तार को लगाने पर यदि आपका bulb glow होता है तो आपका fan की winding वो body हो चुकी है पर यहां पर हमारा कोई भी तार टच करने पर हमारा bulb glow नहीं हो रहा है यह हमारी winding है वो body नहीं हुई है यह हमारा fan एकदम accurate okay है यह तो open है यह ना यह short है ना यह ground है आपको समझ में आया हो किस सरा ceiling fan की testing की जाती है आय होब आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसा लगा कमेंट समझ जरूर बता है और इसके topics लेटर यहरी fan की testing है connection या direction change करने समझ करने से लेटर जो भी topic है कमेंट समझ में जरूर पोचे हम पूरी कोशिश करेगा उसका जवाब दे सके सो आज के लिए इतना ही ठेंक्स फ्रेंट्स